जय जगन्नाथ, जय पंचसखा। Satya Bhanja के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम जिस वीडियो का अनुवाद करेंगे वो श्री Satya Bhanja जी और प्रहलाद नायक उर्फ पहली बाबा, जो एक बहुत बड़े रिसर्चर हैं मालिका के ऊपर और एस्ट्रोलॉजर है, उनके बारे में होगा। 26 सितंबर 2023 था सुनिया। अब सुनिया क्या होता है? उड़िया कैलेंडर शुरू होता है महा विष्णु संक्रांति और पणा संक्रांति बोलते हैं, जो बैसाख महीने में आता है, जो कि अप्रैल महीना होता है, बैसाख महीना अप्रैल महीने में होता है। लेकिन भद्र शुक्ल द्वादशी जो twelfth day of the full moon fortnight of Bhadra महीना का होता है, जो कि राजा इंद्रद्युम्न का जन्मदिन था। ये वो राजा हैं जिन्होंने प्रभु जगन्नाथ नीलमाधव का प्रतिष्ठा किया था पुरी में, और तब से पुरी राजाओं का एक न्यू ईयर होता है, जो कि भद्र महीने के बारहवें दिन ट्वेल्थ डे ऑफ पूर्णिमा में आ, माना जाता है, और उसको उड़िया फाइनेंशियल ईयर भी कहते हैं और इसको हम सुनिया कहते हैं। इस साल का जो सुनिया था और जो 26 सितंबर था जो सुनिया होता है, वो उसका ईयर था 1431। तो अब 1431 हो गया है और ईयर का अंक है 67 जो शुरू हो गया पुरी गजपति महाराजा दिव्य सिंह देव का। तो ये 67 अंक के बारे में मालिका में बहुत जगह लिखा हुआ है। तो ये 67 अंक में क्या होगा? तो इस साल जो 67 अंक हुआ, इस अवसर पर गजपति महाराजा ने एक पर्सनल फंक्शन का आयोजन किया था, जहां उन्होंने सिंहासन में बैठ बैठने के बाद राजगुरु और सब सेवायत उपस्थित उनके उपस्थिति में स्वर्ण मुद्रा गोल्ड गोल्ड में ये अंक का उन्होंने एक स्वर्ण मुद्रा बनाया है, 67 अंक का एक स्वर्ण मुद्रा बनाया है, जो ईयर 1431 का वो अंक भी लिखा हुआ है वहाँ पर। और 26 तारीख के बाद से ये अंक पांजी में भी आ गया है और गणना में भी इस्तेमाल होगा और स्वर्ण मुद्रा का वो प्रचलन भी आगे होने वाला है। और 26 तारीख को क्या हुआ था? 26 तारीख को पुरी श्री मंदिर में बामन जन्म, बामन अवतार का जन्म है, जन्म नीति का पालन हुआ था पुरी मंदिर में।
पहली बाबा जो कि एक बहुत बड़े ज्योतिष हैं, वो कहते हैं कि महापुरुष ने लिखा है मालिका में कि दिव्य सिंह के समय में बहुत कुछ होने वाला है और बहुत बड़े बड़े घटनाएं घटने वाले हैं। पुरी राजा दिव्य सिंह हर तीन जनरेशन में आते हैं। जो दिव्य सिंह है वो हर तीसरे तीसरे जनरेशन में दिव्य सिंह का उपाधि लेके आते हैं। लेकिन ये दिव्य सिंह जो क्यों इतना इम्पोर्टेंट है? मालिका में दिव्य सिंह के टाइम में जो जो घटना घटने वाले हैं, जो जो होने वाला है, वो सब लिखा गया है। लेकिन क्या ये दिव्य सिंह वही दिव्य सिंह है? तो इनको इतनी इम्पोर्टेंस क्यों दिया गया है? क्योंकि एक मालिका में एक स्ट्रंजा है जहाँ पर लिखा है कि दिव्य सिंह का कोई वंशज नहीं होगा, कोई लड़का नहीं होगा जो उनके वंश को आगे बढ़ाएगा। उनका लड़की है और लड़का नहीं है जो कि इस वंशज को आगे बढ़ाएगा। 67 अंक, 6 प्लस 7 जो होता है 13। मालिका में 67 अंक के बारे में तो लिखा है, 13 के बारे में बहुत कुछ लिखा है कि वो एक अशुभ नंबर है। जैसे 13 दिन का पक्ष होने वाला है, ठीक है, तो वो भी एक अशुभ संकेत है। तो 1431 जो ईयर आया है तो वो 1 plus 4 plus 3 plus 1 is equal to 9 और 13 प्लस 9 होता है 22। तो हमारा निश्वास भी 22 अंक का होता है, 22 होता है। और प्रभु जगन्नाथ पुरी धाम का जो आ, मंदिर है उसमें भी आपका 22 स्टेप्स हैं, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे संकेत महाप्रभु ने दिया है जिससे हम बहुत कुछ अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे 22 स्टेप्स, इसका मतलब है पूरी मंदिर में ऐसा कुछ होने वाला है। तो पहली बाबा कहते हैं कि ये जो साल अभी स्टार्ट हुआ है ये साल अच्छा नहीं होगा, क्योंकि 67 अंक के बारे में लिखा है मालिका में, जो एक बार वो स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद से बहुत सारे प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएंगे। 2023 ये ये साल इतना अच्छा नहीं था हमारे लिए। बहुत सारी विपत्तियां आई हैं, बहुत सारे जीवन हानि हुई है। और जो 67 अंक जो सितंबर 2023 से शुरू हुआ है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं अगर 2023 साल इतना कुछ प्रॉब्लम हुआ है हमारे पूरा पूरे दुनिया में हुआ है, तो इसके बाद से क्या होने वाला है। तो 2023 बस एक ट्रेलर है, ट्रेलर मात्र है, तो पूरा फिल्म अभी बाकी है। तो 2024 में जो विपत्तियां होने वाली है वो सब नेचुरल भी होंगे, कुछ मैन मेड भी होंगे, तो दोनों मिक्स है। ये सब आप लोगों को डराने के लिए नहीं कह रहे हैं। जो भक्त हैं, सच्चे भक्त हैं, उन लोगों को कुछ नहीं होगा।
प्रभु उनका उद्धार करेंगे। ठीक है, तो उन लोग को डरने का ज़रूरत ही नहीं है। बस भगवान का नाम लेते चलिए, भगवान का नाम जपते चलिए, प्रभु आएंगे, आप लोग को बचाएंगे। जितना ज़्यादा प्रलय होगा भक्त उतने ज़्यादा खुश होंगे, क्योंकि प्रलय होने पर प्रभु सामने आएंगे, प्रभु सामने आएंगे, प्रभु आप लोगों को बचाएंगे, बस प्रभु का दर्शन हो जाएंगे। तो प्रलय होने से प्रभु सामने आएंगे, प्रभु का दर्शन होगा, प्रभु का दर्शन मात्र ही हम लोग का जीवन बहुत सार्थक हो जाएगा। तो जितना ज़्यादा प्रलय होगा प्रभु कल्कि राम सामने आएंगे और भक्तों को बचाएंगे और हम लोग प्रभु का दर्शन कर पाएंगे। प्रभु भक्तों की परीक्षा लेंगे। ठीक है, मालिका में लिखा है कि भक्तों की परीक्षा होने वाला है सामने। प्रभु भक्तों की परीक्षा लेंगे, देखेंगे आप जितने विपत्ति, जितने कष्ट में आप प्रभु का नाम लेते हैं कि आप डर जाते हैं या आप सोचते हैं कि प्रभु नहीं आएंगे आपके पास बचाने के लिए, तो वो परीक्षा प्रभु लेंगे। बट ऐसा नहीं है कि प्रभु इतना निर्दयी हैं। प्रभु बस आपका एक बुलावा, एक बार प्रभु का आप नाम लेंगे कि एक बूंद आपके आंसू अगर आते हैं, प्रभु तुरंत आपके पास आ जाएंगे। आप आप लोग को तो पता ही है कि फिर से चाइना के वुहान में एक लैब से लीक हुआ है एक वायरस। साइंटिस्ट बोल रहे हैं कि ये कोरोना से 20 गुना ज़्यादा ख़तरनाक है और प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि अगर ये पैंडमिक होता है तब ये ऑलमोस्ट 5 करोड़ लोगों का मरने का संभावना है। ठीक है, ये सब आप गूगल में भी देख सकते हैं। तो इस डिजीज़ का, वायरस का नाम दिया है डिजीज़ एक्स। तो पहली बार आगे कहते हैं कि ये जो महामारियां हैं ये एक योगिनी है। महापुरुष ने ये महामारियों का नाम एक योगिनी के रूप में लिखा है। तो 90 कांतियानी हैं और 64 योगिनी है। तो ये 64 योगिनी कलयुग के अंत के समय पृथ्वी पर आएंगे। जो योगिनी आएंगे वो एक एक महामारी का रूप लेके आएंगे और भयंकर महामारी के रूप में आएंगे। आप देख सकते हैं कि पहले भी महामारी या भयंकर रूप में हुआ है, जैसे कोविड हुआ है, और आगे भी होने वाली है। इतना बड़ा एक इवेंट हुआ, इतना बड़ा एक पैंडमिक हुआ, जो भगवान हम लोग को एक चांस दिया सीखने के लिए, अच्छे पथ पर चलने के लिए। क्या हम चल रहे हैं? कोरोना जो 2019-20 में आया था, उसके बहुत दिनों बाद वैक्सीन आया जो हम लोगों ने लिया भी, लेकिन उसके बाद भी लोगों को कोविड हुआ, उसके बाद भी लोग मरे वैक्सीन के बाद भी। लेकिन अब सोचिए डिजीज़ एक्स जो बहुत बड़े आकार में आने वाला है, जिससे 5 करोड़ लोगों का मरने का संकेत या लोग एस्टिमेट कर रहे हैं, अगर ये आता है तो वैक्सीन के इतना जल्दी बन पाएगा?
और वैक्सीन के हंड्रेड परसेंट सेफ़ है। जैसे मैंने पहले बोला कि कोविड में भी वैक्सीन लेने के बाद लोग मरे थे, तो क्या वैक्सीन डिजीज़ एक्स को रोक पाएगा? सौ साल में एक बार पहले महामारी होता था, ठीक है, जो नेचुरली होता था, और उनको पहले ज़माने में जब होता था ऋषि लोग अपने यज्ञ से रोकते थे। यज्ञ में आम का लकड़ी, आपका साल का लकड़ी और घी डाल के उन लोग यज्ञ करते थे, और जिसका धुआं पूरे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करता था। लेकिन आप देखिए, पहले जो महामारियाँ होती थी वो एक नेचुरल वे में होता था, नेचुरल उनका सोर्स था नेचुरली, ठीक है। लेकिन आप अगर अभी देखें, ये एक मैन मेड है। जैसे चाइना के वुहान में आपका लैब से ये कोविड स्टार्ट हुआ, तो आप सोच सकते हैं अगर लैब से स्टार्ट होता है तब ये मैन मेड ही है। मतलब हम लोग कोशिश कर रहे हैं कुछ करने के लिए, वहाँ से कुछ इन्फेक्शन स्टार्ट हो जाता है। अब और एक क्वेश्चन होता है कि ये मैन मेड हम लोग क्यों बना रहे हैं? हम लोग को तो पता है कि अगर हम लोग ऐसा कुछ बनाते हैं तो हम मर जाएंगे, और ये पैंडमिक भी हो सकता है, लोगों को मार सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा संकेत है जो मालिका में लिखा है कि कलयुग कलयुग जब ख़त्म होने वाला होगा ना, तब कली अपने चरम पे होगा। तो वो क्या करेगा, वो सबके दिमाग में आ, कली घूम रहा होगा और लोगों को ये करवा रहा होगा। तो आप बोल सकते हैं कली आ, लोगों के दिमाग में घुस के ये मैन मेड महामारियाँ जो हो रहा है वो करवा रहा है, जैस जिससे करोड़ों लोग आ, मर रहे हैं। तो ये one of the process we can say, हम लोग बोल सकते हैं कि जैसे कलयुग के अंत में जब सतयुग स्टार्ट होगा तब पॉपुलेशन हम लोग का बहुत ही कम होगा। तो पॉपुलेशन कम करने का एक ये भी ज़रिया है, ठीक है। तो महामारी एक बहुत बड़ा ज़रिया है जो एक योगिनी के रूप में भी आ रहा है और वो पॉपुलेशन को कम करेगा। तो ये सब मालिका में महापुरुष ने पहले से लिखा है। जैसे कली सबके दिमाग में दि, दिमाग में घुस के सबको परिवर्तित करेगा, लोगों को गुमराह करेगा, लोग अपने बुद्धि का दुरुपयोग करेंगे। कोविड बहुत ही बड़ा एक एग्जाम्पल है मैन मेड महामारी का। तो और एक महामारी आने वाली है, इंसानों के शरीर का मांस को पूरा पिघला देगा या जला देगा, पिघला देगा और बस हड्डियाँ दिखेगी। और एक महामारी आने वाली है जो आ, सोते सोते आपका हार्ट चोक हो जाएगा। और एक होने वाला है जो किडनी और हार्ट को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा। तो ऐसे बहुत सारे महामारी आने वाले हैं, ठीक है, तो जो बहुत लोगों को ले जाएगा।
दोस्तों, ये सब आप लोगों को डराने के लिए नहीं कह रहे हैं, ये सब मालिका में लिखा है, महापुरुष ने लिखा है, जो अभी तक सत्य हुआ है और आगे भी सत्य होने वाला है। तो बस आप लोग भगवान का नाम लीजिए, सत्य के पथ पर चलिए, देखना आप लोग को कुछ नहीं होगा। कोरोना जो आया था वो बहुत लंबे समय तक था और लोग तो मरे हैं, लेकिन रिकवरी भी बहुत लोगों का हुआ है। लेकिन ये सब महामारियाँ जो आने वाला है आगे सामने, वो बहुत विनाश करेगा। वहाँ पर रिकवरी होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। ये सब महामारियाँ नहीं, एक एक योगिनी है बेसिकली, ठीक है। तो जैसे चौंसठ योगिनी है तो वो सब आएंगे, कलयुग के ख़त्म तक सब चौंसठ के चौंसठ आएंगे और सब महामारी का नाम, महामारी के रूप में होके ही आएंगे उन लोग सब। कोविड में जैसे सेवेंटी करोड़ के आसपास लोग अफेक्टेड थे और ऑलमोस्ट एट्टी लैक्स के लोग मरे थे, ये ऑफिशियली है। लेकिन आप, आप सोचो अभी आठ सौ करोड़ लोग हैं, एक महामारी होगा जो पूरे लोग, जितने लोग हैं दुनिया में, सबको इफेक्ट करेगा और उसका कोई वैक्सीन नहीं होगा। बस जो जो प्रभु का नाम लेते रहेंगे बस उन लोग ही बचेंगे, सब प्रभु के दया से ही बचेंगे। भक्त सब प्रभु का नाम से ही बचेंगे, सत्य पथ पर जो चलेंगे बस वही बचेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा संकेत है, मतलब कोविड तो बहुत बड़ा संकेत है, प्लस आप अगर इन लोग ये सब सुन रहे हैं, अभी भी हमारे पास बहुत समय है, अभी भी आप लोग सत्य पथ पर चलिए, प्रभु का नाम लीजिए, देखना जो भी संग, जो भी समस्या होंगे ना, सब प्रभु उद्धार कर लेंगे। और आठ से दस साल में ये सब होगा, पृथ्वी के जनरेशन का बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है। तो पहली बाबा ये सेंटेंस दे के बोल रहे हैं कि शायद हम लोग सोच सकते हैं कि शायद कलयुग का अंत आठ दस साल में हो सकता है, ठीक है। तो जनरेशन शिफ्ट या जनरेशन चेंज का मतलब शायद हो सकता है। तो हमारे पास समय है अभी भी, भगवान का नाम अगर हम लोग लेते हैं तो अभी भी हम लोग अपने आप को बचा सकते हैं। तो ये सब हम लोगों ने जो कहा ये मालिका में लिखा है और बहुत सारा फैक्ट्स हम लोग को हू से रिपोर्ट, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उनका रिपोर्ट से मिला है, और कुछ कुछ साइंटिस्ट लोग या न्यूज़ से हम लोग जो मिले हैं वहाँ से हम लोग लेके डेटा लेके आप लोग को हम लोगों ने बताया है। तो दोस्तों, आप लोग को वीडियो कैसा लगा आप comment बॉक्स में बताइए, और भगवान का नाम लेते चलिए, सत्य पथ पर चलिए, देखना सब अच्छा ही होगा। चलिए दोस्तों, भगवान का नाम लेते हैं और इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।